Hello students, class 11th की elements of mathematics book की जो exercise 9.6 है उसको आज कंप्लीट कर देंगे। उसके क्वेश्चन नंबर 7 तक कंप्लीट कर लिए थे, 8 to 12 आज कंप्लीट करेंगे और ये भी पिछले जो क्वेश्चन किए उन्हीं पर बेस्ड हैं। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन में बोल रखा है the ratio of the sum of first three terms of a GP to the sum of first six terms is 125:152। ये कह रहा है कोई एक जीपी है, उसकी फर्स्ट थ्री टर्म उनका सम S3, उसका रेशो किसके साथ, sum of first six term S6, वो रेशो आपको क्या रखा है 125:152। ठीक है, तो कॉमन रेशो क्या होगा? अब S3 बोले तो अगर first term a common ratio r let करूं तो क्या आएगी S3, a into r raise to power 3 minus 1 upon r minus 1। Ratio S6 बोले तो a into r raise to power 6 minus 1 by r minus 1, और वो रेशो कितना है 125:152। अब देखो रेशो में है ना, तो दोनों डेनोमिनेटर कैंसिल हो गए, ए से ए कैंसिल, बचा क्या r cube minus 1 upon r6 minus 1, इधर 125 अपॉन 152। अब इसको तमीज से लिखो कैसे, r cube minus 1 as it is, इसको लिख सकते हैं r cube whole square minus 1 को 1 स्क्वायर, 125 अपॉन 152। अब ये बन गया a square minus b square, a plus b a minus b, r cube minus 1 upon, इसको क्या लिखे, एक बार प्लस एक बार माइनस, यानी r cube plus 1 into r cube minus 1, और वो रेशो किसके इक्वल है 125 अपॉन 152। अब यहाँ पे r cube minus 1 cancel हो गया, ठीक है, रेसिप्रोकल कर लो बोथ साइड, तो r cube plus 1 ऊपर आ गया, यानी r cube plus 1 equal, इसका रेसिप्रोकल करोगे तो 152 अपॉन 125 आएगा, ये प्लस 1 इधर आएगा तो माइनस 1 हो जाएगा, r cube equal 152 upon 125 minus 1। Solve करो, LCM 125, 152 minus 125, r cube equal, दोनों को माइनस करोगे तो कितना आएगा 27 और नीचे 125। ये किसकी क्यूब है, 3/5 की होल क्यूब है। कंपेयर करोगे तो बेस क्या है, मतलब r क्या आएगा 3/5, तो जो कॉमन रेशियो है वो क्या आ चुका है 3/5 आ चुका है, यही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, the second, अरे इसको अभी टूटना है क्या, The second and fifth term of a GP are ये एंड ये, मतलब -1/2 तो है सेकंड टर्म। अगर मैं फर्स्ट टर्म ए और इसका कॉमन रेशियो are लूं तो सेकंड टर्म क्या आएगी, ए आर, वो कितनी है, -1/2 है। And fifth term is 1/16, यानी ए राइज टू पावर 4, ठीक है, वो कितनी है, 1/16 है। Find the sum of the GP up to 8 terms, यानी S8 हमको फाइंड करना है। अच्छा देखो तो यहाँ पे ए और आर निकाल लेते हैं ना, एन की वैल्यू तो आपको 8 दे दी है। यहाँ पे मैं क्या लिखूं इसको, a r into r cube, इस वाले को 1/16, ए आर क्या है, -1/2 into r cube equal 1/16। R cube क्या आएगा, -2 ऊपर गया यानी -1/8, तो आर क्या आया, -1/2। ये -1/2 होल क्यूब है ना, तो कंपेयर करोगे तो आर क्या आएगा, -1/2 आएगा। हमको फाइंड करना है S8, लेकिन उससे पहले ए और फाइंड कर लो। ये आर की वैल्यू यहां पे पुट करेंगे तो ए क्या आएगा, a into -1/2 equal -1/2 cancel 1, a आ गया, आर आ गया। S8 a into r -1/2 raise to power 8 minus 1 upon r minus 1, ठीक है, माइनस ऊपर से और नीचे से कॉमन ले लो तो माइनस की कहानी खत्म, ये पॉजिटिव हो गया और ये हो गया नेगेटिव, 2 राइज टू पावर 8 और नीचे 3/2 पॉजिटिव, क्योंकि नेगेटिव साइन मैंने कॉमन लेके कैंसिल कर दिया। अब इसको ऊपर भेज दो, मतलब रेसिप्रोकल कर दो, 2/3 हो गया। ये क्या आएगा, 2 raise to power 8 minus 1 upon 2 raise to power 8। S8 equal 2 raise to power 8 बोले तो 256, 256 माइनस 1 255। डेनोमिनेटर में क्या मिल रहा है, एक एक्सपोनेंट कम हो गई नीचे, 2 राइज टू पावर 7 128 इंटू 3, ये कैंसिल करो, कितना आएगा, 3 8 ज़ा 24, 3 5 ज़ा 15 और नीचे 128, ये इसका आंसर हो जाएगा। Question number 10, if Sn denotes the sum of first n term of a GP, prove that S10 minus S20 whole square equal S10 time of S30 minus S20। यहाँ पे आपको तीन सम फाइंड करने हैं, S10, S20 और S30, ठीक है, और वो वैल्यू इनमें पुट करनी है, इक्वल आ जाना चाहिए। तो सबसे पहले मैं अगर जो जीपी दे रखी है, मतलब दे नहीं रखी, जो भी है जिसकी चर्चा कर रखी है, उसके फर्स्ट टर्म को स्मॉल ए और कॉमन रेशियो को स्मॉल are late करूं, तब मेरे को S10 क्या मिलेगा, a into r raise to power 10 minus 1 upon r minus 1, ठीक है। S20 निकालो, S20 क्या आएगा, a into r raise to power 20 minus 1 upon r minus 1।
और S30 भी निकाल लो। S30 क्या आएगा, A into R raise to power 30 minus 1 upon R minus 1, ठीक है। हमको क्या चाहिए LHS में देखो S10 minus S20 whole square, S10 minus S20 whole square. अब S10 क्या है, S10 है मेरे पास ये वाला A into R raise to power 10 minus 1 upon R minus 1 whole square, इस कंप्लीट का। अच्छा S10 है ये तो माइनस S20, S20 बोले तो ये वाला A into R raise to power 20 minus 1 upon R minus 1 और कंप्लीट का होल स्क्वायर, ठीक है। यहां से क्या मिलेगा आपको, A common है, R minus 1 भी कॉमन है, बाहर आएंगे तो अपने स्क्वायर के साथ बाहर आएंगे, ठीक है, यानी A square upon R minus 1 whole square बाहर आ गया। अंदर क्या बचा फिर, R10 minus 1 minus R20 और minus minus plus 1 whole square, ये प्लस 1 माइनस 1 कैंसिल। अब यहां से भी कॉमन आ रहा है r raise to power 10, छोटी एक्सपोनेंट वाली टर्म कॉमन आती है, ठीक है, ए स्क्वायर, और यहां से मैंने कॉमन लिया r raise to power 10, लेकिन वो अपनी एक्सपोनेंट 2 के साथ भी आएगा ना, तो r raise to power 10 whole square मतलब r20, power कितनी होगी 20 हो गई है, r20 upon r minus 1 whole square, bracket के अंदर क्या वैल्यू बचेगी उसको लिख दो। जैसे ही मैंने 10 कॉमन लिया तो 1 माइनस are, यहां पे पावर कितनी बची 10 बची, 10 निकल गई थी है ना, और इसका होल स्क्वायर भी बाकी है, ठीक है। LHS हमारे पास ये आ चुका है, ओके। अब बात करते हैं RHS की। RHS क्या है, RHS हमारे पास S10 into S30 minus S20, okay. Value put करो इसमें, S10 हमारे पास A into R raise to power 10 minus 1 upon R minus 1 into S30, S30 ये रहा, A into R raise to power 30 minus 1 upon R minus 1 minus S20, S20 ये है हमारे पास A into R raise to power 20 minus 1 upon R minus 1, ठीक है। A okay, यहां से A common आएगा, बाहर आएगा, इस A से मल्टीप्लाई होके A square बनाएगा। R minus 1 LCM इनका R minus 1 और वो बाहर आएगा तो R minus 1 whole square हो जाएगा, और ये ऑलरेडी बाहर था, क्या था बाहर, R raise to power 10 minus 1 बाहर था, ठीक है। अंदर अब क्या बचा, ये कॉमन आ गया, ये a और इसके अपॉन वाला, a और इसके अपॉन वाला, ठीक है। ऊपर बचा ये माइनस ये, अब माइनस करोगे तो माइनस 1 प्लस में हो जाएगा और ये माइनस 1 कैंसिल, 1 की कहानी खत्म। क्या बचा, R30 minus R20, है ना। R30 minus R20 का मतलब R20 आप कॉमन लोगे, मैंने बताया आपको छोटे एक्सपोनेंट वाली टर्म कॉमन आती है, जैसे आप R20 common लोगे बाहर लिखा मैंने R20 common ले लिया, अंदर क्या बचा 20 एक्सपोनेंट निकाल दो इसकी, R10 और माइनस इसके बदले 1, R10 minus 1 बचा, तो R10 minus 1 यहाँ पे भी है तो होल स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब देखो LHS क्या था, LHS था हमारे पास ये वाला a square R20 r minus 1 whole square. अच्छा एक चीज और, नीचे का दिख रहा है ना आपको, हो ठीक है, हाँ ऊपर वाला मिल गया, नीचे वाला मिल गया। अब ये सेम नहीं है ना, देखो ये दोनों टर्म सेम ही हैं अगर इनके एक्सपोनेंट इवन है तो। यहां से अगर मैं माइनस साइन कॉमन लूं तो इसके जैसा बन जाएगा, ठीक है, और उस माइनस का स्क्वायर करेंगे तो पॉजिटिव वैल्यू आएगी ना, तो ये टर्म और ये टर्म सेम है, ठीक है। तो यहां से आप इसको क्या करेंगे, 1 प्लस और ये माइनस, कब, जब होल स्क्वायर है, एक्सपोनेंट इवन है ना, उसी केस में कर सकते हैं। अगर ऑड होती तो वो माइनस फिर आ गया था, ठीक है। बस हो गया prove, LHS equal RHS। Next है क्वेश्चन नंबर 11, ये भी 10th की तरह ही है कुछ कुछ। ये कह रहा है कि जो S1 है ना वो sum of first n term है, ठीक है। S1 क्या, GP के लिए sum of first n term, अगर उसकी फर्स्ट टर्म A और कॉमन रेशियो R हो तो Sn क्या आएगा, sum of first n term क्या आएगा, A into r raise to power n minus 1, ठीक है, अपॉन r minus 1 हो गया। S2 क्या बोल रहे हैं, S2 है sum of first 2n term, यानी a into r raise to power 2n minus 1 upon r minus 1। S3 क्या है, sum of first 3 term of a GP, यानी a into r raise to power 3n minus 1 upon r minus 1, okay. फिर क्या कह रहा है, prove that S1 into S3 minus S2 उसके इक्वल आना चाहिए। तो जो LHS है उसको बना लो पहले, S1 into S3 minus S2, ठीक है। S1 क्या है, ये वैल्यू है a into r raise to power n minus 1 upon r minus 1 into S3 minus S2, S3 बोले तो ये वाली value a into r raise to power 3n minus 1 upon r minus 1 minus S2, S2 क्या है, a into r raise to power 2n minus 1 upon r minus 1। अब इनको तमीज से लिखना है, मतलब कॉमन लेके लिख दो। A already था यहाँ पे, a upon r minus 1 common है, यहाँ भी है यहाँ भी है, ठीक है। तो a a square हो गया, r minus 1 r minus 1 r minus 1 whole square हो गया, बचा क्या, r raise to power n minus 1, ठीक है। अंदर क्या बचेगा, ये कॉमन आ गया, ये माइनस ये, minus minus plus 1 minus 1 cancel, 1 की कहानी खत्म। R raise to power 3n minus r raise to power 2n, common क्या आएगा, छोटी एक्सपोनेंट वाली टर्म यानी r raise to power 2n, तो r raise to power 2n common ले लो, बचा क्या, r raise to power n, ठीक है, माइनस ये कॉमन आ गया 1, r raise to power n minus 1, एक पहले से है तो होल स्क्वायर हो गया। ये चीज पल्ले पड़ गई ना, एक बार फिर से देख लो।
यहां पे a upon r minus 1 common है, a upon r minus 1 आगे भी है, कॉमन लोगे तो मल्टीप्लाई होगा, a square upon r minus 1 whole square हो गया। ये टर्म एज it is, अभी स्क्वायर को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, ठीक है। यहाँ पे अंदर ये ब्रैकेट के अंदर वाले बच्चे बीच में माइनस है, तो minus minus plus 1 minus 1 cancel, बचा क्या r raise to power 3n minus r raise to power 2n। तो छोटे एक्सपोनेंट वाली टर्म कॉमन ले लो, मतलब r raise to power 2n common लो। यहाँ पे लिखा मैंने, बचा क्या, यहां से 2n निकल गया, सिंगल n बचा, यानी r raise to power n minus ये पूरा कॉमन आ गया तो 1 बचा, r raise to power n minus 1, और वो यहाँ पे था एक पहले से, और एक यहाँ पे बचा हुआ आएगा तो होल स्क्वायर हो गया ना, ठीक है। LHS solve हो चुका है, अब RHS भी यही आना चाहिए। RHS क्या है, S3 minus S1 whole square. S3 बोले तो ये value a into r raise to power 3n minus 1 upon r minus 1 minus S1, S1 क्या था, a into r raise to power n minus 1 upon r minus 1 और इसका होल स्क्वायर। यहां से a by r minus 1 common है ना, लेकिन होल स्क्वायर है तो अपने स्क्वायर के साथ आएंगी, ठीक है। अंदर क्या बचा, r raise to power 3n minus 1 और प्लस 1 कैंसिल हो जाएगा, minus r raise to power n बचा, होल स्क्वायर था होल स्क्वायर। कॉमन क्या आ रहा है, कॉमन आ रहा है r raise to power n, क्या आ रहा है, r raise to power n, common ले लो r raise to power n। एक मिनट एक मिनट, S2 minus S1 है ना कि S3 minus S1 है ना, यहाँ पे S2 है तो इसको S2 करो, 3n को 2n करो, अब आ जाएगा, ठीक है। मिस्टेक हो गई थी, करेक्शन कर लेना आप। यहां से r raise to power n मैंने कॉमन लिया, लेकिन उसका स्क्वायर भी है तो पावर कितनी हो जाएगी, 2n हो जाएगी, और नीचे क्या r minus 1 whole square. जैसे ही आप ये टर्म कॉमन लोगे r raise to power n, तो यहाँ पे सिंगल n तो बचेगा ना, r की पावर n, r की पावर n और माइनस ये कॉमन आ गया 1 और इसका होल स्क्वायर था वो बचा। चेक करो, r raise to power 2n a square, ठीक है, r minus 1 whole square, ठीक है, r n minus 1 r n minus 1 whole square whole square, तो ये दोनों इक्वल आ चुके हैं, हेंस प्रूव। इस पार्ट में एक आगे कंडीशन और बोल रखी है, अगर कॉमन रेशो 1 कर दिया जाए तो क्या होगा, what happen if common ratio is 1। तो अगर ये जीपी है और जीपी में कॉमन रेशो 1 आता है तो कोई चेंजमेंट होगा ही नहीं, जो फर्स्ट टर्म है वो ही आती जाएंगी। जैसे कि आपको फर्स्ट टर्म 2 रखी है, नेक्स्ट क्या आएगी, सेकंड टर्म क्या आएगी, a into are, are क्या 1 है तो 2 इंटू 1 करोगे 2, फिर उसको r से मल्टीप्लाई करते जाओ जीपी बनती जाएगी। लेकिन आप 1 से मल्टीप्लाई करोगे तो वही sequence आएगा 2 2 2 2 2 2, तो कोई चेंजमेंट नहीं होगा टर्म्स में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का, last question number 12। If S is a sum, P is a product and R is the sum of the reciprocal of three terms of a GP। तीन टर्म्स हैं, वो मैं क्या लेट करता हूं, अगर फर्स्ट टर्म A और कॉमन रेशियो R है तो A, A R and A R square are in geometric progression, ठीक है। Then prove that ऐसा होगा। अब देखो ऐसे क्या है, S sum of first three term, यानी S3 आप निकाल लो। S3 क्या आएगा, a into r raise to power 3 minus 1 upon r minus 1, ठीक है, ऐसा आ गया। और क्या चाहिए मेरे को, P product चाहिए। प्रोडक्ट किस किस का, प्रोडक्ट है इन तीनों का, तो इन तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, a cube r cube, a cube r cube, ठीक है। एक और बच गया आर, आर क्या, यहाँ पे sum of first three term को इसने एस बोल रखा है तो S3 मतलब आप ऐसे लो, ठीक है। आर क्या है, इनकी जो टर्म, ये जो टर्म है ना, इनको रेसिप्रोकल करना है पहले इनका और फिर उनको प्लस करनी है, यानी 1 by a plus 1 by a r plus 1 by a r square. LCM क्या रहा है, a r square, a cancel r square plus a r cancel r plus पूरा कैंसिल 1, ठीक है। आर आ गया, तीनों वैल्यू आ चुकी है, इसमें पुट कर दो। LHS, LHS क्या है, p square r square r cube upon s cube. P square, इसका स्क्वायर करो तो a raise to power 6 r raise to power 6 into r cube, r cube करोगे ना, यानी इसका होल क्यूब अपॉन इसका whole cube, 1 plus r plus r square whole cube upon इसका होल क्यूब, यानी ए क्यूब R6, ठीक है। और डिवाइड कर दो एस क्यूब से, मतलब इसके क्यूब से डिवाइड करना है, तो डिवाइड को जब मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, यानी r minus 1 ऊपर और ये वाली टर्म नीचे, a into r raise to power 3 minus 1 नीचे आएगी। और इसका क्यूब और करना है ना, तो इधर मैंने किया क्यूब और इधर भी किया मैंने होल क्यूब, ठीक है। R minus 1 whole cube, r minus 1 whole cube और 1 plus r plus r square. चलो होल क्यूब हटाओ, मैं पूरे को क्यूब में डाल दूं, ठीक है। इसकी भी क्यूब है, इसकी भी क्यूब है, दोनों को मल्टीप्लाई करके कंप्लीट पे पावर 3 कर दो। A6 बचा हुआ है, A6, यहां पे क्या है A3, a cube common है, ठीक है, बचा क्या r cube minus 1 cube और उसका होल क्यूब। तो a cube minus b cube form create हो गई है, तो इसको एक्सपेंड कर दो। A cube minus b cube 9th class में आप पढ़ के आए हो, क्या था, a minus b into a square plus b square plus a b 1 into r, ठीक है। और इस कंप्लीट की होल क्यूब है, okay. A cube a cube a six a six cancel, r minus 1 whole cube, ये पूरा, ये देखो अंदर वाला सेम है, सेम है ना, होल क्यूब था, होल क्यूब तक पूरा कैंसिल, कुछ नहीं बचा, मतलब 1। तो और 1 क्या है, यही RHS है। इसी के साथ आपकी जो exercise है 9.6 वो कंप्लीट हो चुकी है। अब नेक्स्ट वीडियो 9.7 से रिलेटेड होंगे, उसका बेसिक होगा, उसके बाद उनके क्वेश्चंस होंगे, ठीक है।